हेलो फ्रेंड्स, Bhai behan mummy vlog में सभी का स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ अच्छे हेल्थ में होगे और परिवार का ख्याल भी रखते होंगे। तो गुनगुन की ये तरकीब तो लगता है टैं टैं फिश अभी हो गई है, क्योंकि पंडित इसकी बात मानने से इनकार किया। आप कोई भी झमेले में पंडित नहीं पढ़ना चाहता है, बस पंडित को अपनी बेटी की चिंता है और इसीलिए वो गुनगुन को समर के पास जाने देना चाहता है कि समर के पास जाए और उसकी बेटी का पता लगाए। पर ये दोनों माताएं तो जाने नहीं देंगी। और क्यों जाने देंगी भाई? मैं तो गुनगुन से एक ही चीज़ बोलना चाहूँगी कि ये जो समर के ऊपर जादू करने की जो तरकीब निकाली हो ना, इस स्कीम को ना वहीं पे रफा दफा करो, क्योंकि ये स्कीम कुछ काम आने वाला है नहीं। उससे अच्छा तुम ध्रुव के संग जाके घर बसाओ, अच्छा घर बसाओ, ये समर के घर को छोड़ो और अपने ससुराल जाओ, जहाँ पे तुम्हारा पति कहीं किराए में ले रहा है घर, वहाँ जाओ, वहाँ जाके रहो। और उसके बाद मम्मी पापा अपने आप ही बनेंगे तो धीरे धीरे समर खुद ही दूर हो जाएगा, क्योंकि समर जो अपने बच्चे को नहीं अपना सका वो ध्रुव के बच्चे को क्या अपनाएगा गुनगुन के साथ। इसलिए वो अपने आप ही टाटा बाय बाय हो जाएगा। इसलिए ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और दूसरी बात है, एफ आई आर करो जाके समर के खिलाफ गुनगुन, जाके बोलो कि तुम्हारे साथ समर क्या क्या किया है, तुमको किडनैप किया था, ऐसा ऐसा तुम्हारे साथ हुआ है, तुम ये सब चीज़ जाके बोलो, तभी कुछ हल निकलेगा। पर यहाँ पे तो और एक चीज़ है, अगर गुनगुन एफ आई आर करती है तो यहाँ पे गुत्ती से गुत्ती एक एक करके निकलती जाएगी और अपने आप पुलिस को पता चलेगा कि मेन कल्प्रेट यहाँ पे शुरू से राधिका की मम्मी और ध्रुव की मम्मी ये लोग हैं। तो सभी लाइन से अंदर जाएंगे, सिर्फ समर ही क्यों जाएगा। तो देखते हैं आगे आगे होता है क्या। और यहाँ पे समर को जो पागल करने का, समर को जादू करने का जो ये लोग का जो नौटंकी चल रहा था, वो नौटंकी को तो अब रहने ही देना चाहिए। अब पंडित से मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी, अपनी बेटी की चिंता जब कर रहे हो तो अपनी बेटी को जाकर ढूंढो और ध्रुव को बोलो, ध्रुव तुम्हारी हेल्प करेगा। ये दो माताएं तुम्हारी हेल्प करने वाली नहीं है, ना ही गुनगुन तुम्हारी कोई हेल्प आने वाली है। इससे अच्छा तुम ध्रुव को बोलो और अंकित जो तुम्हारी बेटी को रखा हुआ है अपने पास, वही तुम्हारी बेटी को लाके दे सकता है। तो चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। अभी तो मैं एक ही चीज़ बोलना चाहूँगी कि गुनगुन का जब घर बस रहा है तो अंकित को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए और अंकित को पंडित की बेटी को पंडित को लौटा देना चाहिए। तो चलिए, इसमें आज का vlog अच्छा लगा प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल में नए प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।